आज अपने बात करने वाले हैं दि आल न्यू अपकमिंग 2020 हुंड़ी वर्ना के बारे में युंड़ी वर्ना बहुत जल्ट इंडिन मार्केट में लाउंच होने वाली है क्या लुक होगा इस गाड़ी का रियर से वह आप स्क्रीन पर एक पार हैं साइड लोग दिखने वाले हो गया एक नीट इन क्लीन जो है लुक मिल गया है तो थोड़ा पूट जो है डिजाने में चेंज करें बाकी बड़े कोई जादा बदलाओ नहीं करें हैं रियर बंपर जो है महा पर भी आपको क्रों के स्लीक जो हैं देखने को मिल जाएगी साथी साथ उनकेंदर आप जो है वो आप लोगों के सामने हैं यहां पर वढ़ना जो है अल्मोस्ट एटी टू नाइनटी परसेंट जो है स्मिलर लिखती जो करेंट जनुरेशन वढ़ना आपन यूज कर रहे हैं चीम दिखने में आल्मोस्ट लिख रही है विंडो लाइन भी आप देख सकते हैं जो दोर हेंडल्स के उपर जाती हुए वो बोडी लाइन जो है काफी ज्यादा अर्ची लग रही है और वी एंपे की LED में इंडिकेटर्ड जो है इंडिकेटर्स माउंट किये हुए है साइट फैंडर बिल्कुल प्लेन है और नए अलाई वील्स यहां पर आपको दिखाए दे रहे हैं जिनकी डिजाइन जो है नो डाउट पहले से भी बहुत ज्यादा कुप्शूरत होने वाली 16 इंचेस के अलाई विल्स वरना को दिये जाएंगे आ जाते हैं फ्रंट लुक मे तो गाड़ी का फ्रंट लुक जो है वार देखिए कुछ नया जो है करने की यहां पर कोशिश की गई है एक प्रीमियम सोफिस्टिकेटिट सूमर लुक यहां पर वरना हो दिया है पहले थोड़ी सी जादा स्टाइलिस लग ती नो डाउट अभी में स्टाइलिस लग रही ह फ्रंट की है जो कैस्ट लाइड इंग ग्रील है वो दिखने में काफी जादा अच्छी लग रही है और क्रूम का महाँ पर यूज काफी अच्छी तरीके से किया गया है और सिल्वर फिनिश भी जो है यूज की गई है और साथी प्रजेक्टर जो है कॉर्णरिंग आपको फीचर के साथ में फॉगल यहां पर मिल जाता है नहीं आउज के साथ में इसकी प्रेट मिल जाती है देख सकते हैं और लेडी निव हैड लेंप यहां पर दिये गए शीचेप आपको LED जो है डेटायम राइनिग लाइट और है लोजन में जो है इंडिकेटर्स की जो की लॉंच देट है वो मैं आप लोगों को इंस्टाग्राम पर अप्डेट के दूए इंस्टाग्राम पर आप लोग मिस्कर देते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिये महाँ पर आप आप जाके जॉइन हो सकते हैं मौस परभूब लिए 26th of March को जो है लाइ पर आप लोगों को देखनी है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें बैल इकन वाले बेटन को प्रेस करें और नोटिफिकेशन पर मांक कर लें ताकि सभी नोटिफिकेशन कास्वाइक स्कूर्श की नियूज रिविस कंपरसन वाली वीडियो जो रेगुलर चैनल पे ड हुआ हुआ है